आज मैं बनाने वाली हूँ सांबर सांबर हम इडली, डोसा, उत्तपम या ऐसे भी आप सिंपिल चावल के साथ खाईए बहुत ही टेस्टी बनता है और ये बहुत ही ज़्यादा है क्योंकि बहुत सारी सबजीयों के साथ बनता है और मैं इसे आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी तो चलिए बनाते हैं सांबर नमस्कार, मी एन माई किचिन, बाइनन्दिनी में आप सभी लोगों का स्वागत है सांबर बनाने के लिए मैंने आ लिया है कद्दू, बड़े टुकड़ों में कटे, कुछ गाजर के टुकड़े हैं प्याज हमने ले लिया है इसे भी बड़े टुकड़ों में काट लिया है आप कोई भी सबजियां ले सकते हैं सहजन की फली ले सकते हैं गोबी ले सकते हैं भिंडी लॉकी जो भी आपके घर में हो वो सबजी आप इसे ले सकते हैं इसमें और मैंने आख अटाई के लिए डाल दिया है थोड़ी सी इमली जिसे मैंने गुंगुने पानी में भीगने के लिए रख दिया है हम एक कुकर में तेल डाल लेंगे उसमें डालेंगे जीरा, राई और ये हरी मिर्च मेंने डाल दिया हरी मिर्च के भुनने के बाद हम इसमें डाल देंगे कड़ी पत्ता कड़ी पत्ते का टेस्ट सामबर में बहुत ही अच्छा आता है तो आप कड़ी पत्ता जरूर डाले अब हम इसमें डाल देंगे प्याज जिसे हमने काट कर रखा था प्याज को भूनेंगे प्याज को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है साथी में हम डाल देंगे थोड़ा देर पास एक से दो मिनिट बाद हम डाल देंगे कपड़ी के टुकड़े और गाजर के टुकड़े प्याज के साथ में ही भून लेंगे दो से तीन मिनिट कद्दू और गाजर को भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले डाल देंगे जैसे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर अच्छी तरह से चला लेंगे ये कलर और तीखापन के लिए है लाल मिर्च और हल्दी पाउडर अब हम डाल देंगे टमाटर के टुकड़े और साथ ही में डाल देंगे नमक नमक आप अपने स्वाद के अनुसवाड डालें टमाटर को नमक के साथ अच्छे से भून लेंगे सब्जियों में अगर आप सहजन की फली डाल रहे हैं तो उसे अलग से पकाकारी डालें नहीं तो कुकर में वो पूरी तरह से मैश हो जाएंगे सब्जियों के भुन जाने के बाद आप इसमें डालेंगे हम आधा कप दाल मैंने यहाँ तूगर डाल ली है इसे अच्छी तरह से दो लिया है और आप हम इसे सब्जियों के साथ ही पकाएंगे तो हम इसे सब्जियों में डाल देते हैं चाहें तो पहले डाल को ऐसे सिंपल ही पका लें उसके बाद उसे सब्जियों में डालें या आप इस तरह से भी बना सकते हैं ऐसे में भी बहुत ही आसान रहता है और कभी का भी अमारे पास दाल बच जाती है तो हम ऐसे भी बना सकते हैं बची हुई दाल का भी हम सांबर बहुत अच्छी तरह से बना सकते हैं अब हम इसमें डाल देंगे सांबर मसाला दो बड़े अगर मेरी दाल बच जाती है तो उसका सामबर बना देती हूं और वो बहुत ही टेस्टी बनती है अब हम इसमें डाल देंगे पानी हम इसमें ज्यादा डालेंगे दो से तीन गलास आप पानी डालें मिक्स करके कुकर को बंद कर देंगे और तीन से चार सीटी आने तक हम इसे पकाएंगे डाल हमारी बच चुकी है और कुकर भी ठंडा हो गया है तो चलिए देख लेते हैं देखे कितनी अच्छी तरह से बनी है डाल सामबर हमारा बन चुका है और सबजियां भी पक चुकी है और यहां हमारी इमली भी तैयार हो चुकी है जिसे हमने भीगने डाला था इसे अच्छी तरह से मसल कर मिक्सर में पीष लेंगे इसका पेस्ट बना लेंगे और अब हम लगा लेते हैं तड़का सामबर को तड़का लगाने के लिए पहले हम एक कड़ाई में तेल डालेंगे उसमें राई और जीरा को डालेंगे सामबर बनाने के लिए हमें कभी भी ऐलुमिनियम के बरतन यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि जब उसमें खटाई पड़ेगी तो अलुमिनियम रियेक्शन करके हमारे खाने में मिक्स हो सकता है नार्मल डाल बनाने के लिए आप अलुमिनियम यूज कर सकते हैं लेकिन खटाई जब पड़ेगी तब अलुमिनियम आपको यूज नहीं करना है जीरा और राई के भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे सूखी लाल मिर्च, कड़ी वाली इसे भी अच्छी तरह से भूनेंगे और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चमच, हींग, हींग सामबर के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है तो आप हींग इसको धीमा कर देंगे इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हमारा सामबर सामबर भी हमने तड़का लगा दिया है कुगर को धोकर फिर से इसमें डाल देंगे इसका पानी क्योंकि सामबर पतला ही होता है तो आप चाहें तो इसे और भी पतला कर सकते है ज़्यादा पानी डा नमक पहले भी डाला था इसलिए आप ध्यान से डाले नमक अब अब इसे ढखकर पका लेंगे तेखिए उबाला गया है अब इसमें डालेंगे हमारा इमली का पल्प आप अपने टेस्ट के अकोर्डिंग डाले जितना भी खटा खाना चाहते हैं अगर आपके पास इमली नही या आम सूखे वाले रहते हैं वह भी डाल सकते हैं खटाई आप दाल पकने के बाद ही डाले नहीं तो दाल नहीं पकेगी अगर अच्छी तरह से पकाएंगे सांबर को सांबर हमारा पक चुका है बहुत अच्छी तरह से उबाला चुका है देखी कितना अच्छा कलार आया है इसमें तो आप भी अपने घर में जरूर बनाईए सांबर और मुझे कमेंट्स में बताईए कि आपका सांबर कैसा बना और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब